मित्रों, welcome to my channel Saroj Singh. आप कैसे मित्रों? मित्रों, आज मैं आपको किडनी डिजीज़ के विषय में जानकारी दूंगा कि किडनी आपकी ख़राब हो गई, क्रिएटिनिन क्यों बढ़ता है, इसके चार क्या कारण हैं, आप किडनी ख़राब हो गई तो क्या खाना है, बीपी आपका कितना होना चाहिए। तो ये सारी जानकारी मित्रों आपको इस वीडियो में दूंगा। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इस मूल्यवान वीडियो को आप टाइम निकाल के देखें। हाँ, हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए। आप नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। अगर आपने एक मोबाइल से एक बार सब्सक्राइब किया है तो बार बार आवश्यकता नहीं है मित्रों। तो आप समझो, सबसे पहले नंबर एक प्रश्न आता है कि डॉक्टर साहब क्रिएटिनिन कम कैसे होगी? तो क्रिएटिनिन क्या है? जब हम खाना खाते हैं तो मुख्य चार पदार्थ होते हैं। नंबर एक प्रोटीन, नंबर दो कार्बोहाइड्रेट, नंबर तीन फैट, चौथे नंबर पे विटामिन्स और मिनरल आ जाते हैं। तो जो प्रोटीन होता है जब लीवर में जाता है तो लीवर में चाय पचाए मेटाबॉलिज्म होता है जिसे पचाता है। पचाने की प्रक्रिया में उसे यूरिया या क्रिएटिनिन बनते हैं जो ब्लड द्वारा किडनी की तरफ जाते हैं। तो किडनी जो लगी होती है उसका काम है कि जैसे चाय की छलनी होती, चाय को छानी जाती है, तो उसी तरह से किडनी जो है ब्लड को फिल्टर करती है, हम्म, छलनी करती है। तो उसमें ब्लड यूरिया क्रिएटिनिन का निकलने का काम करती है। तो विटामिन्स का को अलग करते हैं। विटामिन मिनरल जाहिर है कि जब किडनी ख़राब हो रही है तो यूरिया क्रिएटिनिन ब्लड में बढ़ जाएगी। तो क्या कर सकते हैं कि यूरिया क्रिएटिनिन को कम कैसे करें? तो जो तीन मुख्य कारण है मित्रों किडनी ख़राब करने का, उस पर हम आपको बताना चाहता हूँ कि नंबर एक पे आता है शुगर, जो भारत में आ गई है, लगभग पूरी तरह पाँव पसार दी है। 2002 से इसका पता लगा है। हम्म, तो शुगर नंबर एक पे आता है किडनी डिजीज़ को ख़राब करने के लिए। तो शुगर नंबर एक पे जो आ रहा है शुगर है।
तो आपको क्रिएटिनिन कम करना है तो सबसे पहले आपको शुगर है तो उसे कंट्रोल करना पड़ेगा। शुगर बढ़ेगी तो किडनी के फ़िल्टर पर बहुत बड़ा असर पड़ता है और फ़िल्टर को ब्लॉक कर देता है और फ़िल्टर करने का काम जो है वो बिल्कुल कम हो जाता है। जब ब्लड में यूरिया क्रिएटिनिन बढ़े तो समझ लेना कि हमारा फ़िल्टर काम कम कर रहा है। दूसरा क्या है जो किडनी को ख़राब कर देता है, तो दूसरा है मित्रों ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर अगर है तो पहले तो समझिए ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक कितना होना चाहिए, 120 30 तो नॉर्मल रेंज आ जाता है, 140 50 हाइपर में आ जाता है। हम्म तो ब्लड प्रेशर किडनी को ख़राब करने में पाँच गुना रोल अदा करता है फास्ट। अगर बीपी कंट्रोल नहीं है तो पाँच गुना फास्ट जो है किडनी आपकी ख़राब होगी। तो यूरिया किडनी फिर बढ़ने लगता है। तो किडनी के पेशेंट को ब्लड प्रेशर कंट्रोल करना बहुत आवश्यक है। उसके लिए बीपी को कम से कम समय समय पर उनको चेकअप कराना आवश्यक है। आ, तीसरा जो है मित्रों, सबसे जो फास्ट काम करता है किडनी ख़राब करने में, प्रोटीन लीकेज। किडनी की बीमारी में अहम रोल करता है प्रोटीन लीकेज। जित प्रोटीन लीकेज उतना फास्ट किडनी ख़राब करता है जितना आपका बीपी। तो किडनी का पेशेंट की डाइट मेन है कि प्रोटीन आपकी कैसे मेंटेन रहे, तो डाइट पे थोड़ा सा हम चलते हैं। किडनी की डाइट जिसमें उसकी यूरिया क्रिएटिनिन कंट्रोल रहे, इसमें हमें बैलेंस करके चलना है, ना ज़्यादा ना कम, बीच का रास्ता देखना है मित्रों। तो हमारे देश में प्रोटीन खाना काम का काम कम, जैसे किडनी के पेशेंट हुए आ, कहेंगे कम प्रोटीन लीजिए, तो जब बीच का रास्ता लेंगे तो उसके लिए हमारे शरीर में प्रोटीन भी आवश्यक है मित्रों, क्योंकि प्रोटीन जो होती है हमारे डिफेंस मैकेनिज्म यानी कुल मिला के जो टिश्यू हैं उनको मेंटेन करने का भी काम करती है। तो भाई लोग जिससे क्रिएटिनिन ख़राब हुई वो प्रोटीन खाना बंद कर देते हैं, तो बंद ना करके आप बीच का रास्ता निकाल लो, यानी कम न कम न ज़्यादा, बीच वाला। तो उसको ये प्रोटीन जो होता है टिश्यू को मेंटेन करता है। और रही बात हाई प्रोटीन जो नॉन वेज होता है, इसमें बहुत हाई प्रोटीन होता है मित्रों। तो हमारे भारत में शाकाहारी प्रचलन है और शाकाहारी देश भी है। तो हम एक बार इसका एक सर्वे हुआ था, तो इसको हम बाद में बताएंगे थोड़ा सा। तो इसमें नमक का इस्तेमाल कम करें, महीने में एक बार चिकन ज़रूरी है खाना खाना, क्योंकि प्रोटीन आपसे उस मिलती रहेगी। तो एक अंडा भी ले सकते हैं डेली। तो नमक कम कर दें तो किडनी के लीकेज कम नहीं करेंगे तो बढ़ा देता है। साधारण नमक का प्रयोग करें, तीन से पाँच ग्राम ही नमक लें। आ, सिर्फ दवाओं पर निर्भर ना रहें, डाइट को मेंटेन करना बहुत आवश्यक है, नहीं तो आप डायलिसिस से बच नहीं सकते हैं, डायलिसिस के चंगुल में चले जाएंगे। तो भारत में एक सर्वे हुआ था नॉन वेज और शाकाहारी का किडनी पेशेंटों पे, तो उसका सर्वे मैं बता रहा हूँ कि ये दस व्यक्ति को जो है नॉन वेज दिया गया, दस व्यक्ति को शाकाहारी भोजन दिया गया, लेकिन अच्छा रिजल्ट शाकाहारी का रहा क्रिएटिनिन सुधारने में। तो मित्रों नॉन वेज एकदम से बंद ना करो, लेकिन महीने में एक बार या डेली एक अंडा खा सकते हो। तो आपको डायलिसिस से बचना है तो कम से कम इस नियम को आपको अपने अंदर बैठाना होगा, तब जाके आपकी किडनी बच पाएगी। नहीं तो मित्रों आप डायलिसिस की चपेट में चले जाएंगे, जीवन नरक हो जाएगा। तो मित्रों आपको ये वीडियो अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना, हाँ सब्सक्राइब भी कर देना मित्रों, जिससे आप तक वीडियो पहुंच सके। हर हर महादेव के सानिध्य में जीवन का यापन करें। नमस्कार।